जो व्यक्ति अपने शासन में जेल गया हो उसका नाम है लालू प्रसाद जी। उन्नीस से जेल ईडी सीबीआई का खेल खेल रहा है, तो उस परिवार के लिए कोई नई बात नहीं है। जो भ्रष्टाचारी होगा उसके लिए दरवाजा जेल का खुलेगा ही, इसको कोई रोक नहीं सकता।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar, मैं हूं आपके साथ असलम अब्बास। तेजस्वी यादव लगातार केंद्रीय एजेंसियों पर हमलावर दिख रहे हैं। खास करके लोकसभा चुनाव को लेकर वो लगातार ये आरोप लगा रहे हैं कि केंद्र सरकार बेवजह विपक्षी नेताओं को परेशान कर रही है। इसी मामले पर पलटवार करते हुए भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष Samrat Choudhary ने जबरदस्त हमला बोला है। उन्होंने साफ साफ कहा है कि इस राज में, यानी कि नरेंद्र मोदी के राज में जो भी भ्रष्टाचारी हैं वो बचेंगे नहीं, एजेंसियां काम कर रही है। रहा लालू परिवार का सवाल, तो उनकी तो मामला जो है या फिर उनकी गिरफ्तारी उनकी ही सरकार में, उनके ही पार्टी के राज में हुआ है। इसके अलावा क्या कुछ बोल रहे हैं लालू यादव और तेजस्वी यादव को लेकर Samrat Choudhary, जरा वो भी सुन लीजिए।
देखिए, जिस परिवार की बात आप कर रहे हैं, लालू परिवार 2000 आज नहीं, उन्नीस से जेल ईडी सीबीआई का खेल खेल रहा है, तो उस परिवार के लिए कोई नई बात नहीं है। जो व्यक्ति अपने शासन में जेल गया हो उसका नाम है लालू प्रसाद जी। लालू प्रसाद जी जब जेल गए थे तो स्वयं मुख्यमंत्री थे, उनकी पार्टी की सरकार बिहार में थी और देश में भी उन्हीं की पार्टी की सरकार थी, तो इसलिए वो किसी दूसरे को दोष नहीं लगा सकते। आज जो भ्रष्टाचारी होगा उसके लिए दरवाजा जेल का खुलेगा ही, इसको कोई रोक नहीं सकता।
इंडी गठबंधन की आज वर्चुअल मीटिंग हो रही है।
ऐसा कोई सूचना नहीं है, किसी ने कोई कहने के लिए भी तैयार नहीं है कि बैठक हो रही है।
अमित शाह और मोदी जी की रैली बिहार में होनी है, दस सभा होनी है, बड़ा कार्यक्रम
दस सभाएं होनी है,
देखिए, पार्टी,
आप लोग
प्रधानमंत्री की भी आने
पार्टी ने आग्रह किया है आदरणीय प्रधानमंत्री जी से, पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी से, पार्टी के आदरणीय गृह मंत्री जी से कि बिहार में कार्यक्रम उनके लगेंगे और हमारा जो 10 क्लस्टर बना है उस कार्यक्रम के माध्यम से जो बिहार में विकास के कार्य प्रधानमंत्री जी ने किया है, पार्टी की संरचना खड़ी हुई है, उसमें हमारे सभी प्रधानमंत्री जी के साथ साथ सभी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जो पूर्व अध्यक्ष हैं वो लोग सभी लोग आएंगे।
चुनावी रैली भी होगी।
चुनावी रैली
अब तो हम लोग तैयार हैं, काम करना था कर लिए। नरेंद्र मोदी जी का पौने पांच वर्ष पूरा हो चुका है, अब इस देश में काम के आधार पर वोट मांगने का समय आ गया।
तो अभी आपने Samrat Choudhary को सुना है किस तरीके से वो बोल रहे थे। उनका साफ साफ कहना था कि मोदी राज में जनता की राज है और यहाँ जो भी गलत करेंगे, जो भी भ्रष्टाचार करेंगे, उनको बख्शा नहीं जाएगा। हालांकि उन्होंने किसी भी जो है बदले की भावना से इनकार किया है और साफ साफ कहा है कि इसमें लालू परिवार का कोई खेला आज नया नहीं है। सीबीआई, ईडी, आईटी का खेला उन्नीस सौ संतानवे से खेल रहे हैं। इसमें मौजूदा केंद्र सरकार की कोई जो है इसमें मिली भगत या फिर कोई आरोप या दोषारोपण की बात नहीं है। साथ ही साथ उन्होंने लोकसभा चुनाव को लेकर क्या कुछ कहा है, किस तरीके से उनके दस क्लस्टर बिहार में हैं, किस तरीके से भाजपा कमर कस चुके हैं, उस पर भी उन्होंने बोला है, आपने खुद सुना है। आप अपनी राय क्या रखते हैं इस मामले में, खास करके लालू परिवार के मामले में जिस तरीके से तेजस्वी यादव ने आरोप लगाया है उस पर Samrat Choudhary ने पलटवार किया है। आप अपनी राय जरूर हमें बताइएगा। तब तक के लिए बने रहिए Live Bihar के साथ। आपका शुक्रिया।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।